नमस्कार दर्शकों, जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ आप सभी का हमारे बेहद ही स्पेशल navratra Special कार्यक्रम में। मैं हूँ आपके साथ पूजा। जैसा कि दर्शकों आप सभी जानते हैं कि नवरात्र का पावन अवसर चल रहा है। इस पावन अवसर में माता रानी के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना की जाती है। आज नवरात्रि का पांचवा दिन है। पांचवें दिन मां स्कंद माता की पूजा अर्चना की जाती है। तो आज आप स्कंद माता की पूजा अर्चना कैसे करें, कैसे माँ को प्रसन्न करें और इसी के साथ आज के इस खास कार्यक्रम में आपको राशियों के हिसाब से बताएंगे कि आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है। इस पे चर्चा करने के लिए, इस पे बातें करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है देश विदेश की जानी मानी tarot card reader, celebrity astrologer Alankrita Manvi ji. तो चलिए सबसे पहले अलंकृता जी का स्वागत करेंगे, फिर कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे। अलंकृता जी, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका, जय माता दी।
जय माता दी। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्य त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। मैं अपने सभी दर्शकों का दिल से हार्दिक अभिनंदन करती हूँ और नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ।
जी बिल्कुल, तो आप सभी को नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज नवरात्र का पांचवा दिन है। पांचवें दिन मां स्कंद माता की पूजा अर्चना की जाती है। आज का दिन भी बेहद खास है। वैसे तो पूरे के पूरे नौ दिन खास होते हैं, पर आज का दिन क्यों खास है ये मैं चाहती हूँ आप हमारे दर्शकों को बताएं।
जी, जैसे कि आपने बताया पूजा के स्कंद माता जी का दिन होता है आज का, और माँ जो है वो कमल पे विराजमान होती है, उनके हाथ में भी कमल होता है। तो जो लोग धन प्राप्ति हेतु कुछ भी पूजा अर्चना उपासना आज माँ के दिन करते हैं तो धन प्राप्ति के लिए बहुत ही उत्तम दिन होता है। संतान प्राप्ति के लिए विशेष माँ की कृपा जिस पे पड़ जाती है, बहुत से ऐसे जन हैं जिनको संतान प्राप्ति हेतु जिनकी मनोकामना रहती है, उसके लिए अति उत्तम दिन रहता है।
जी।
और आज के दिन एकाग्र मन से, पूरे मन से जब माँ को अगर हम ध्याते हैं तो बहुत सारी सिद्धियां हमें ऐसी प्राप्त हो जाती हैं जो आम दिनों में नहीं हो पाती।
नहीं हो पाती।
जी
जी बिल्कुल, तो आज का दिन बहुत खास है। धन की प्राप्ति करते हैं चाहते हैं आप, और यदि संतान सुख की प्राप्ति चाहते हैं तो आज जरूर आप स्कंद माता की पूजा पाठ करें। कैसे पूजा करना है, क्या आज अपने पूजा में खास करें, स्कंद माता को कैसे पूजे, ये भी बताइए।
जी देखिए, पूरा देश जो है हर्ष और उल्लास के साथ पूरे नवरात्रे मनाता है हमारा, और विदेशों में भी नवरात्रे मनाए जाते हैं। और सभी जानते हैं कि सात्विक आहार का कितना प्रभाव होता है। लोग व्रत रखते हैं, नियम से पूजा पाठ करते हैं, बहुत अच्छी बात है। और आज के दिन विशेषकर आप जो है स्नान के बाद, जैसे कि बताया कि एक चौकी पे लाल कपड़ा रख के माँ के आगे कलश की स्थापना करें।
जी।
अखंड घी का अगर आप दीपक जो है वो पूरे नवरात्रे जला के रखते हैं तो उसका अपना विशेष कर लाभ होता है।
जी।
तो माँ की पूजा अर्चना में हम पूरा दिन तो लगाएं लगाएं, उसके साथ साथ क्योंकि माँ जो है वो कमल, माँ के जो हाथ में कमल का जो साइन है वो कमल जो है ये दर्शाता है कि मॉनेटरी गेन्स के लिए बहुत अच्छा दिन है।
जी।
तो चांदी के कुछ सिक्के लाल कपड़े में बांध के और उसके साथ साथ एक जो सबसे बड़ा नोट है, जैसे 2000 का नोट है, तो उस पर आप चांदी के सिक्के माँ के साथ साथ कुबेर जी को भी अगर आप विराजमान कर देते हैं और इसके साथ साथ आप माँ से जो है लक्ष्मी के लिए आग्रह करते हैं तो आपको धन की आज के दिन विशेषकर बहुत अच्छी अच्छी जो है वो आपकी ऊर्जाएं जो है वो बनती हैं धन प्राप्ति हेतु।
जी। जी। जी बिल्कुल, तो धन की प्राप्ति चाहते हैं आज तो आप स्कंद माता की पूजा पाठ जरूर करें। पर अलंकृता जी, हर दिन अलग-अलग उपाय लोग करते हैं माता को प्रसन्न करने के लिए, तो आज कुछ ऐसे आप छोटी सी उपाय बताएं जिससे माता रानी जो है वो प्रसन्न हो जाए।
देखिए माँ को जो है वो कमल के पुष्प जो हैं अति प्रिय हैं और तो आप कमल के फूल की माला और कमल के फूल, माला नहीं मिलती तो कमल के फूल उनको अर्पण कर सकते हैं।
जी, अर्पित करें।
और साथ ही में आप कोई छोटी कन्या जो है पांचवें दिन भी आप पांच कन्याओं को भोजन अपने घर में करा सकते हैं। उन पांच कन्याओं को आप जो है वो गुलाबी रंग के वस्त्र दान करें तो अति उत्तम रहता है।
जी।
और ज़रूरतमंद कन्याएं हों तो क्या कहने, कहीं से भी आपको जो है कुंवारी कन्याएं पांच मिलती हैं, उन पांच कन्याओं को वैसे तो हम जो है कंजक बिठाते हैं आठवें दिन, लेकिन आठवें दिन कुछ लोग नौवीं मानते हैं तो नौ नौवें दिन भी मनाते हैं, लेकिन आज के दिन भी आप पांच कंजकों को अलग से अगर अपने घर पे भोजन कराते हैं और गुलाबी रंग के वस्त्र अगर उन्हें भेंट करते हैं तो उससे माँ जो है वो अत्यंत प्रसन्न हो जाती हैं और अपनी कृपा दृष्टि आप पे ज़रूर।
जी। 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 जी बिल्कुल, वैसे भी अलंकृता जी कहा जाता है कि नवरात्र के दिनों में माता रानी की पूजा के साथ साथ कन्या पूजन का भी विशेष विधान है, पर आज के समाज में कन्याओं को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा प्रताड़ित भी किया जाता है। कहा जाता है कि सच्चे मन और श्रद्धा विश्वास के साथ नवरात्रों में कन्या पूजन करें, पर आप उन कन्याओं को क्या मैसेज देना चाहेंगी, उन पब्लिक को क्या मैसेज देना चाहेंगी जो कन्या पूजन करते हैं, दिखावे तो करते हैं, पूजा पाठ भी करते हैं, पर कहीं ना कहीं उन्हें प्रताड़ित भी करते हैं, तो समाज के हिसाब से नवरात्रों के दिनों में क्या मैसेज देना चाहेंगी?
जी, बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है पूजा आपने। देखिए, ये जो नवरात्रों का चलन भी शुरू हुआ था उसका अर्थ अगर हम देखें तो हमारे समाज में जो इस वक्त औरतों को वुमेन एम्पावरमेंट की हम बात करते हैं, जो हमारी घर पे हमारी आ, माताएं हैं, बहनें हैं, हमारी घर पे महिलाएं हैं, आपकी पत्नी श्री हैं, अगर आप अपनी आपकी बेटी है, अगर आप उनका आदर सम्मान नहीं करते हैं तो फिर इन नवरात्रों का इस तरह से सिर्फ एक डर के कारण पूजा पाठ करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ज़रूरत है तो इस वक्त समाज में औरतों को जो है सशक्त बनाने की।
जी।
और इसके साथ साथ न जाने वो कहते हैं कितने छोटे छोटे गाँव में, कितने कस्बों में क्या क्या वो कहते हैं सन्नाटों में सिसक सिसक के न जाने कितनी आवाज़ें रोज़ इस देश में खो जाती हैं और इतना क्राइम बढ़ गया है औरतों को लेके। औरतों को लेके हमारे मन में अगर इज्जत नहीं है पुरुष समाज में तो फिर नवरात्रों का भी कोई अर्थ नहीं है।
कोई अर्थ नहीं है, बिल्कुल।
अगर आप चाहते हैं कि नवरात्रों में कुछ अच्छा करें तो आप बहुत सारी ऐसी कन्याएं हैं आपके आसपास जो छोटी बच्चियां हैं जिनको जो है ठीक ढंग से पढ़ाई नहीं वो कर पा रही, या अगर हम बात करें तो जो आर्थिक रूप से इतने लोग जो हैं वीकर हैं, उनको आप मदद कर सकते हैं, किताबें, पेंसिल, किसी भी तरह की मदद जो भी आपसे बन पाए तो ऐसी मदद आप ज़रूर करें।
जी। जी।
और आपके घर में काम करने के लिए जो औरतें आती हैं उन पे थोड़ा सी दया दृष्टि, अक्सर देखा जाता है कि हम जो है हमारे घर में जो काम करने के लिए मेड्स आती हैं उनको हम जो है उनके साथ बिहेवियर जो है हमारा बहुत ही हो जाता है, क्योंकि हर स्त्री जो है वो सम्मान के काबिल है।
जी। जी। बिल्कुल।
और घर में जो आपकी माताएं हैं, आप माता रानी को तो पूजिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपनी माँ का भी आशीर्वाद जरूर लें। घर से निकले तो उनके पैर छूना तो एक बहुत अच्छी बात है।
जी।
तो वो कहते हैं ना कि मुसलमान ने रोजा रखा और हिंदू ने रखा उपवास, लेकिन पूरा उसी का हुआ जिन्होंने माँ बाप को रखा पास। तो माँ बाप की तो अपनी एक बहुत बड़ी श्रद्धा और इज्जत तो है ही है, लेकिन जो घर में आपकी माता श्री हैं उनको भी इज्जत दें, उनके भी चरण स्पर्श करके नवरात्रों में खासकर उनको कुछ तोहफे दें।
जी।
जो घर में आपकी बेटियां हैं उनकी इच्छाओं को मत मारें, उन्हें आगे एम्पावर करने के लिए जो मुमकिन हो सकता है वो करें।
जी बिल्कुल अलंकृता जी, तो वैसे सबसे पहले आपसे ये जानना चाहेंगे कि राशियों के हिसाब से लोगों का दिन आज का कैसा रहने वाला है। तो चलिए जल्दी जल्दी नजर डाल लेते हैं पहली राशि जो कि मेष राशि है, उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है।
जी आइए देखते हैं मेष राशि वालों की किस्मत में क्या लिखा हुआ है और कैसा रहेगा उनका आज का दिन, और पूरे नवरात्रों में वो क्या खास करें जिससे उनके आने वाले दिन भी हो जाएं और भी बेहतरीन। देखते हैं उनके कार्ड्स में क्या लिखा हुआ है। बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है आपके जीवन में, क्योंकि इस कार्ड का अर्थ होता है अ बिग चेंज। हो सकता है आप अपना घर बदलें, अपना स्थान बदलें, या आपका जॉब जो है वो चेंज हो जाए बहुत समय से अगर आप इंतजार करें। लेकिन ये बदलाव जो है बुरे के लिए नहीं है। अगर आप और सकारात्मक ऊर्जाएं चाहते हैं और नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करना चाहते हैं तो आप जो है काली की उपासना करिएगा शनिवार के दिन, और काली माँ का एक चित्र अपने घर पर लेकर आएं और उसके साथ साथ ओम एम हिंग क्लिंग चामुंडाय नमः, ये उनका मंत्र है। इसका आप सुबह शाम ग्यारह बार अगर इसका उच्चारण करेंगे और घी का दीपक माँ के आगे जलाएंगे या फिर नारियल और काला कपड़ा जो है माँ के मंदिर में चढ़ाएंगे तो उससे भी आपको बहुत लाभ पहुंचेगा। जी
जी बिल्कुल, तो इसी के साथ ये भी जान लेते हैं कि जिन जातकों का जो राशि है वो वृषभ है, उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है।
जी आइए देखते हैं वृषभ राशि वालों का यानी कि टॉरियंस का कैसा रहेगा ये पूरा सप्ताह और वो क्या खास करे जिससे उनका ये पूरा सप्ताह हो जाए और भी मंगलमय। आइए देखते हैं क्या कहते हैं उनके सितारे। तो ये बहुत ही प्योरिटी का कार्ड है, बहुत ही प्योर और रिलेशनशिप वाइज जो है बहुत समय से अगर आपके जीवन में उतार चढ़ाव चल रहे हैं तो पीस आएगा, पीस ट्रीटी होगी, अच्छे संबंध बनेंगे। और अगर आपके मन में बहुत समय से आपने किसी को माफ नहीं किया है तो ये समय आ गया है कि आप उन्हें माफ कर दें और खुद को भी माफ करें और बिल्कुल स्वतंत्र होकर जिएं और उनसे सुलह कर लें। और इस वक्त आपके जीवन में बहुत समय से अगर किसी बात की चिंता चल रही है तो पीस, बहुत ज़्यादा सुकून और पीस आप महसूस करेंगे। और आप करना सिर्फ इतना है कि आप जो है विशेषकर अगर आप स्कंद माता की पूजा करेंगे, स्कंद माता जो है प्रसन्न होकर आपके जीवन में जो है और सुकून और पीस जो है पहुंचाएंगी। मैंने प्रोग्राम की शुरुआत में बताया कि इस पूजा अर्चना को आप कैसे कर सकते हैं और जिन कन्याओं को, ज़रूरतमंद कन्याओं को आप जो है वो आ, कुछ वस्त्र दान कर सकते हैं, कुछ कॉपी किताबें दान कर सकते हैं, जिससे आपका आने वाला सप्ताह भी हो जाएगा और भी मंगलमय। जी
जी बिल्कुल, और वैसे भी आज का दिन खास है, स्कंद माता की ही पूजा अर्चना की जा रही है, तो जो भी अलंकृता जी ने आपको उपाय बताए हैं उन उपायों को आप जरूर करें। बात करें यदि तीसरी राशि की मिथुन की, तो उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है?
आइए देखते हैं मिथुन राशि यानी कि जेमिनाई, कैसा रहेगा जेमिनाई का ये पूरा दिन और आने वाला सप्ताह। कार्ड्स बताएं क्या लिखा हुआ है जेमिनाई की किस्मत में। अभी देखते हैं दोस्तों, ये कार्ड जो है हमसे बातें करते हैं, वाइब्रेशन वाइज बता देते हैं, चित्रों के माध्यम से ये आपके भविष्य को करते हैं बयान। तो देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है इनकी किस्मत में। थोड़ा सा बर्डन आप महसूस कर रहे हैं, स्ट्रेस महसूस कर रहे हैं बहुत समय से, तो इस बर्डन और स्ट्रेस को थोड़ा सा रिलीज करिए। और अगर आप चाहते हैं कि ये बर्डन और स्ट्रेस जो आप महसूस कर रहे हैं वो जल्दी से रिलीज हो जाए और आप सुकून महसूस करें, तो आप करें एक छोटा सा उपाय। आप दुर्गा माँ का जो नवरात्रे चल रहे हैं तो नवरात्रों का स्पेशल एपिसोड है तो मैं उसके हिसाब से बताऊंगी। लाल कपड़े किसी भी कुंवारी कन्या को आप दान करें। उसके साथ साथ ओम सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्य त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते, इस मंत्र का अगर आप 108 बार जाप करते हैं पूरे नवरात्र तो आपको फायदा पहुंचेगा, माँ की कृपा बरसेगी और आपकी जो ये नकारात्मक ऊर्जा के कारण आप जो बर्डन महसूस कर रहे हैं वो भी हो जाएगा दूर।
जी बिल्कुल, तो दर्शकों मेष, वृषभ और मिथुन राशि के जातकों ने सुना कि उनका दिन आज का कैसा रहने वाला है, तो बाकी की राशियों के बारे में भी चर्चा करेंगे और बताएंगे कि आज आप क्या करें, क्या ना करें, किन किन चीजों से बचें और आज के नवरात्रि को कैसे आप खास बना सकते हैं। तो आज दर्शकों आपको 12 राशियों के बारे में बता रहे हैं कि आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है। इस नवरात्रि आप आज के दिन क्या खास करें जिससे आपकी जो किस्मत है वो बदल सकती है। और अलंकृता जी, आप चर्चा कर रही थी राशियों के बारे में, तो चलिए आपसे ये भी जान लेते हैं कि कर्क राशि के जो भी जातक है उनका दिन आज का कैसा रहने वाला है।
बिल्कुल बिल्कुल, कर्क यानी कि कैंसेरियंस। आइए देखते हैं कैंसेरियंस आपकी किस्मत में क्या छुपा हुआ है और कैसे रहने वाला है आपका आज का दिन और आने वाले सप्ताह में भी आप क्या ऐसा विशेष करें जिससे आपका दिन हो जाए, आपके आने वाले दिन हो जाए और भी बेहतरीन। तो चंद्र और सूर्य दोनों एनर्जीज की ऊर्जाओं की आपको आवश्यकता है, तो आपका आने वाला सप्ताह और भी बेहतरीन हो जाएगा। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि सूर्य को आप जब सुबह उठे नहा धो के जरूर एक चांदी का या फिर आप ब्रास का एक लोटा ले सकते हैं, उसमें आप थोड़े से जल के अंदर जो है वो अक्षत और रोली और ये गंगा जल मिला के आप सूर्य को ओम सूर्याय नमः ये कहते हुए अगर आप अर्घ देते हैं तो बहुत फायदा पहुंचेगा। कुछ देर चंद्र में बैठें, चंद्र की शीतलता लें और चंद्र में भी चांदी के किसी ग्लास में चंद्र को भी अर्घ देते हैं तो उससे भी आपकी जो दोनों नाड़ियां हैं, चंद्र और सूर्य, हमारी दो नाड़ियां होती हैं, वो बैलेंस में आएंगी तो आपके जीवन में भी बहुत सारा बैलेंस आएगा। जो आउट ऑफ बैलेंस चीजें हैं वो भी हो जाएंगी बैलेंस। जी
जी बिल्कुल, और कहीं ना कहीं ये छोटे-छोटे जो उपाय हैं वो आपकी ज़िंदगी और किस्मत बदल सकते हैं। तो आप भी अपनी राशि के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहें हमारे कार्यक्रम के साथ। तो चलिए ये भी जान लेते हैं कि सिंह राशि के जो भी जातक या जातिकाएं हैं उनका आज का दिन कैसा रहने वाला है।
बिल्कुल बिल्कुल, ये सब तो अपनी जगह हो गई। वो कहते हैं दोस्तों, सुर बिन मिले ना सरस्वती, गुरु बिन मिले ना ज्ञान, जैसे कर्म करोगे वैसे फल देगा भगवान। तो जीवन में हमारे कर्मों का बहुत बड़ा प्रभाव होता है। आप पूजा अर्चना तो करिए, लेकिन किसी का दिल मत दुखाइए, सत्कर्म करते रहिए, अच्छे कर्म करते रहिए तो स्वाभाविक ढंग से आपके साथ अच्छा ही होगा।
जी।
लेकिन देख लेते हैं कि सिंह राशि की किस्मत में क्या लिखा हुआ है, यानी लियोस कैसा रहेगा इनका आज का दिन। कार्ड्स बताओ क्या लिखा है इनकी किस्मत में। देखिए, इनकी अगर बात करते हैं तो बहुत समय से आप किसी चीज में बहुत बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं, लेकिन अब उस बंधन से फ्री होने का वक्त आ गया है। कुछ भिक्षुओं को अपने घर में बुलाइए और उन्हें भोजन कराइए, कुछ चावल और आटा उन्हें दान करिए तो अत्यंत लाभकारी होगा, आपको फायदा पहुंचेगा। ऐसा अगर आप करेंगे इस पूरे सप्ताह तो आपके ऊपर जो बंधन है उससे आप हो जाएंगे मुक्त। जी
जी बिल्कुल, कन्या राशि की भी चर्चा कर लेते हैं कि कन्या राशि के जो भी जातक जातिका हैं उनका दिन आज का कैसा रहने वाला है।
बिल्कुल बिल्कुल जी। कन्या राशि यानी कि वर्गो, आइए देखते हैं पूजा कैसा रहेगा वर्गो राशि वालों का पूरा सप्ताह और आज का दिन। टायरो बताएं क्या लिखा हुआ है वर्गो राशि वालों की किस्मत में, यानी कि कन्या राशि वालों की किस्मत में जो लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं, आइए देखते हैं। देखिए, कोई भी गलत कार्य मत करिएगा। जैसे मोर अपनी सुंदरता जो है वो कायम रखता है, कीड़े मकोड़े बहुत सारी जहरीली चीजें खा के भी बहुत सारी चीजें हमें अपने समाज में या अपने आसपास जो है देख के भी अनदेखी करनी पड़ती हैं। और परिनिर्वाण स्टेट यानी कि आप जो है बहुत गहरे पीस में चले जाएंगे और बहुत समय से किसी चीज को लेके अगर परेशान हैं आप तो अब समय आ गया है, ये पूरा आपका सप्ताह बहुत सुकून में जाएगा और बहुत ही रिलैक्स्ड फील करने वाले हैं आप। करना आपको सिर्फ इतना है कि आपको आ, आप जो है सरस्वती माँ की उपासना करेंगे, ओम अयम कुलजय अयम सरस्वती स्वाहा, और कुछ पीले वस्त्र अगर आप दान कर देंगे तो आपको ज्ञान की भी कमी नहीं होगी और ज्ञान से जो है वो धन अर्जन, कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो पूजा हम प्राप्त ना कर पाए। तो आप इतना सा कार्य करिए और सरस्वती यंत्र अगर आप अपने घर में लगा सकते हैं और स्पेशली बच्चों के कमरे में, तो भी आपको बहुत फायदा पहुंचेगा। जी
जी बिल्कुल, तो कहीं ना कहीं ये जो छोटे-छोटे उपाय हैं वो आपकी ज़िंदगी और किस्मत बदल सकते हैं। तो आपके भी जीवन में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आ खड़ी हुई है, आप जानना चाहते हैं कि आज की राशि आपके लिए क्या कुछ लेके आई है, तो इस कार्यक्रम में अलंकृता जी आपको बारह की बारह राशियों के बारे में बता रही हैं। तो चलिए इसी के साथ नजर डाल लेते हैं तुला राशि के जातकों के बारे में।
आइए देखते हैं लिब्रास का कैसा रहने वाला है ये पूरा सप्ताह और ये क्या विशेष करे जिससे इनका सप्ताह हो जाए और भी बेहतरीन। देखते हैं क्या लिखा हुआ है पूजा इनकी टायरो कार्ड्स में।
जी।
कार्ड्स बताएं तुला राशि वालों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। देवी की उपासना तो आपको इस पूरा सप्ताह करते ही रहना चाहिए और सबसे अच्छा तरीका है देवी की उपासना के लिए आप वृद्ध कुछ औरतों को वृद्धाश्रम जाकर ज़रूर कुछ दान करें। स्पेशली अगर आप उनको जो है वो कपड़ा दान करते हैं या फिर हरी दाल दान करते हैं तो उससे भी प्रॉस्पेरिटी आपकी लाइफ में आएगी।
जी।
थोड़ी सी नकारात्मक ऊर्जा आप इस सप्ताह जो है महसूस कर सकते हैं क्योंकि मिस फॉर्चून कार्ड है, लेकिन उससे आ, वो टल जाए तो आप काली की उपासना करना ना भूलें और काली माँ से ये आप निवेदन करें कि आपके घर से जितनी भी संकट हैं उन्हें दूर रखें और एक लाल कपड़े में और आप एक नारियल जो है उन्हें भेंट करें।
जी।
मंदिर जाके भी भेंट कर सकते हैं या अपने घर में भी आप उस नारियल को उन्हें भेंट कर सकते हैं और उसके बाद उसका विसर्जन आप जब नवरात्रे पूरे हो जाएं तो वो कर दें, तो उससे भी फायदा पहुंचेगा।
जी।
और मेरी तरफ से तुला राशि वालों को बहुत सारी शुभकामनाएं।
जी, तो ये तो हमने तुला राशि के बारे में जान लिया। वृश्चिक राशियों के बारे में भी जान लेते हैं कि आज का दिन उनका कैसा रहने वाला है।
जी हाँ पूजा, ये देखते हैं वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियंस का कैसा रहेगा, वाटर साइन है, कैसा रहेगा इनका पूरा सप्ताह और आज का दिन। टायरो बताएं क्या लिखा हुआ है स्कॉर्पियंस की किस्मत में। देखिए थोड़ा सा सफरिंग कार्ड आया है, यानी इमोशनली और फिजिकली आप थोड़ा वीक फील कर सकते हैं, पर ऐसा ना हो क्योंकि आपका साइन ही वाटर साइन है, तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आप कुछ अगर पानी के मटके जो हैं वो दान करेंगे तो उससे भी आपको फायदा पहुंचेगा। और ये जो एलिमेंट आ रहा है ये ना हो तो महामृत्युंजय का जाप अगर आप करते हैं तो उससे भी बहुत फायदा पहुंचेगा। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टि वर्धनम उर्वारुकमे बंधनात् मृत्युर्मोक्ष महामृतात्। ये मंत्र बहुत ही स्ट्रांग मंत्र होता है दोस्तों, कहते हैं कि मुर्दे में भी जान डाल देता है। तो इस मंत्र का आप जाप करेंगे इस सप्ताह तो जो आने वाला कुछ कष्ट है वो भी टल जाएगा। इसके साथ साथ नवरात्रे चल रहे हैं तो नवरात्रों में माँ के आगे अखंड ज्योत आप जलाना ना भूलिए। अखंड ज्योत जगाएंगे तो उससे आपके घर में प्रॉस्पेरिटी आएगी और पीस आएगा। और इसके साथ साथ आप कुछ लाल रंग के वस्त्र जो हैं वो किसी ज़रूरतमंद कन्या को दान कर दें और इस मनोकामना के साथ दान करें कि माँ की कृपा आप पे बनी रहे और आपका सप्ताह जो है वो मंगलमय और आने वाला भविष्य भी आपका मंगलमय रहे। जी।
जी बिल्कुल, तो हम भी यही चाहते हैं कि आपके जीवन में खुशियां आएं और आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या है वो इन नवरात्रों के दौरान ज़रूर दूर हो जाए। बात करें धनु राशि के जातकों के बारे में, तो अलंकृता जी उनका दिन आज का कैसा रहने वाला है?
धनुराशि यानी कि सैजिटेरियंस, आइए देखते हैं पूजा सैजिटेरियंस की किस्मत में क्या लिखा हुआ है। कार्ड्स बताएं सैजिटेरियंस का पूरा सप्ताह कैसा रहेगा और कैसे रहेंगे उनके ये नवरात्रे, इसके साथ साथ आज का दिन विशेषकर। देखिए ये आए हैं सैजिटेरियंस के कार्ड। मॉनेटरी गेन्स हो सकते हैं आपको क्योंकि ये रत्न कार्ड आया है। कुछ रत्न जो हैं आप दान भी कर सकते हैं ज़रूरतमंद बच्चियों को अपने हाथ से, उससे आपको फ़ायदा होगा। जैसे कि मोती अगर आप दान करेंगे तो उससे और आपको जो है फिनेंशियल गेन्स होंगे आने वाले पूरे वीक में और आने वाले दिनों में भी। उसके साथ साथ थोड़ा सा बर्डन आप महसूस कर सकते हैं, थोड़ी सी नकारात्मक ऊर्जा आप पे सप्ताह के आखिर में अटैक कर सकती है। उसके लिए आप जो है काली की उपासना करनी ना भूलें और काली माँ का जो मंत्र है, जो उनका मंत्र है ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय नमः, वो आपको हर नकारात्मक ऊर्जा और हर तरह की बुरी नज़र से भी बचाता है। तो माँ की मूर्ति अगर आपके घर में नहीं स्थापित तो माँ की मूर्ति आप स्थापित करें तो उससे आपका, आप देखेंगे आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा भी दूर होगी और आपके घर में एक नई ऊर्जा का संचालन होगा और घर में अच्छी वाइब्रेशंस और सुख संपत्ति बनी रहेगी।
जी बिल्कुल, तो आपको ये भी बताएंगे कि मकर, कुंभ और मीन राशि के जातकों का दिन आज का कैसा रहने वाला है। तो चलिए अलंकृता जी, आपसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि मकर राशि के जातकों का दिन आज का कैसा रहने वाला है।
आइए देखते हैं मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न्स कैसा रहेगा कैप्रिकॉर्न्स का आज का दिन और वो क्या विशेष करें जिससे उनका आना वाला सप्ताह हो जाए और भी मंगलमय। देखते हैं क्या कहते हैं उनके सितारे। और लर्निंग और टीचिंग और प्रीचिंग के लिए बहुत ही अच्छा समय है, आप बहुत कुछ नया सीख सकते हैं इस पूरे सप्ताह। नवरात्रे चल रहे हैं, मेडिटेशन और पूजा, भक्ति और सत्कर्मों का अपना एक विशेष महत्व है इस पूरे सप्ताह में। बहुत जल्दी हमारी लर्निंग और सिद्धियां हमें प्राप्त होती हैं इस पूरे सप्ताह। तो आप कशीर कार्ड ये दर्शा रहा है कि जो बच्चे एजुकेशन के लिए आगे सोच रहे हैं या जो लोग एजुकेशन के फील्ड में अच्छा करना चाहते हैं तो उनके लिए जो ये पूरा सप्ताह और ये जो समय है अति उत्तम दर्शा रहा है। तो ये प्रोटेक्शन अम्ब्रेला कार्ड आया है, तो यानी आज के दिन अगर आप माँ की पूजा अर्चना उपासना करते हैं, इसके साथ साथ दुर्गा यंत्र का अगर आप प्रयोग करते हैं तो पूरा साल आपके घर में सुख शांति वैभव और धन की बरसात हो जाएगी। जी
जी बिल्कुल, तो बहुत अच्छी बात आपने कही। जो ये छोटे-छोटे उपाय हैं दर्शकों, वो आपके जीवन बदल सकते हैं। तो आपको जो भी उपाय आज बताए जा रहे हैं उसे आप ध्यान से सुने और करें और देखिए कि कैसे आपकी ज़िंदगी जो है वो बदल जाती है। जी, इसी के साथ कुंभ राशि के जातकों की चर्चा करें तो उनका दिन आज का कैसा रहने वाला है।
बिल्कुल बात करते हैं कुंभ राशि यानी कि एक्वेरियंस की। बहुत सही बात आपने कही कि हमारे द्वारा किया हुआ कोई भी ईश्वरीय कर्म कभी भी निष्फल नहीं जाता दोस्तों, उसका प्रभाव हमें ज़रूर मिलता है और संतों का साथ और हमारे द्वारा की गई मन से एकाग्र होकर पूजा भी कभी व्यर्थ नहीं जाती और अच्छे संकल्प जब हम करते हैं तो उसका प्रभाव भी हमें तुरंत मिलता ही है। आइए देखते हैं कि क्या कहते हैं एक्वेरियंस के सितारे। कार्ड्स बताएं क्या लिखा हुआ है एक्वेरियंस की किस्मत में, ये देखते हैं क्या है। थोड़ा सा आप लो महसूस कर सकते हैं, कंपैशन की कमी नहीं होगी, रिश्तों और रिलेशनशिप के लिए बहुत ही उत्तम समय रहेगा। नए प्रपोजल्स, नए रिश्ते आपके जीवन में बनेंगे, लेकिन थोड़ा सा कार्य क्षेत्र में आप डाउनफॉल महसूस कर सकते हैं। किसी को भी अपना सीक्रेट मत बताएं, काम पूरा होने से पहले मत डिस्क्लोज करें। और अगर आप चाहते हैं कि ये डाउनफॉल जो है वो ना हो तो उसके लिए नवरात्रे चल रहे हैं, आप कुछ गरीब बच्चियों को जो है कुछ कलम, पेंसिल या कॉपीज या उनकी ज़रूरत की कुछ चीज़ें जो हैं वो भेंट करें, जिससे कि उनके जीवन में कुछ खुशी आए। तो आप देखेंगे कि आपका भी जो ये डाउनफॉल कार्ड मुझे नजर आ रहा है, इस, इससे आप जो है प्रिवेंशन कर सकते हैं। और कई बार होता है कुछ कुछ बुरे कर्म हमारे द्वारा हो जाते हैं या हमारे आ, कुछ प्रारब्ध के कर्मों की भी हमें क्यों हमारे साथ ऐसा होता है हम जान नहीं पाते हैं पूजा, लेकिन हमारे प्रारब्ध और हमारे आ, कुछ आने वाले संकट टल जाते हैं कुछ छोटे-छोटे ईश्वरीय कर्म करके।
जी। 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 जी।
जी।
जी बिल्कुल, तो इसी के साथ ग्यारह राशियों पे हमने चर्चा की कि उनका दिन कैसा रहने वाला है। पर अलंकृता जी, आखिरी राशि के लोग बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे क्योंकि एक ही राशि बची है। तो चलिए जान लेते हैं कि मीन राशि के जातकों का दिन आज का कैसा रहने वाला है।
जी, आइए देखते हैं मीन यानी कि पाइसियंस क्या कैसे रहने वाला है आज का दिन। तो कार्ड्स बताएं पाइसियंस और मीन राशि वाले क्या ऐसा ईश्वरीय कर्म करें और क्या करें खास जिससे उनके आने वाला सप्ताह और साल भी हो जाए और भी बेहतरीन। तो ये रहे मीन राशि वालों के कार्ड। क्रिएटिविटी यानी कि कोई भी क्रिएटिव फील्ड में आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। जो लोग क्रिएटिव एजुकेशन में जाना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही उत्तम रहेगा पूरा सप्ताह। और उसके साथ साथ कुछ जिसे दिखा रहे हैं कि ओल्ड एज और भिक्षु, इसका मतलब ये है कि आप कुछ वृद्धों की सेवा करेंगे या पितरों की अगर आप निमित्त कुछ पूजा करेंगे तो उससे आपके जो आने वाला सप्ताह है उसमें शुभ होने लगेगा। क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं तो आप अपने घर में जो है वो देवी की प्रतिमा की स्थापना करें और उनके आगे अखंड ज्योत के साथ साथ कुछ मीठा आप ज़रूर अर्पण करें तो उससे भी आपको लाभ पहुंचेगा। और रोज़ शाम को जो है माँ की पूजा अर्चना करनी ना भूलें। और हम सभी जो है सात्विक भोजन का और सात्विक आहार का तो महत्व जानते ही हैं।
जी।
इस पूरे नवरात्रों में क्या होता है, तो अगर आप जो है पूरे नवरात्रों के व्रत नहीं रख सकते हैं तो पहला और आखिरी व्रत जरूर रखें, तो उससे भी आपके जीवन में लाभ पहुंचेगा। मेरी तरफ से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। जी।
जी बिल्कुल, तो अलंकृता जी से आपने सुना कि आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है। आज हमने आपको बताया कि बारह राशियों का आज का दिन कैसा रहना है, उनके जीवन में क्या कुछ प्रभाव पड़ने वाला है। इसी के साथ अलंकृता जी ने आपको छोटे छोटे उपाय भी बताए हैं। पर आखिरी सवाल आपसे ये पूछना चाहूंगी, जो लोग आज व्रत में हैं, जो लोग आज पूजा पाठ कर रहे हैं, मां skand mata की पूजा कर रहे हैं, उन्हें आप क्या मैसेज देना चाहेंगी?
देखिए, आप कोई भी पूजा अर्चना करें उसे पूरे मन से करें, एकाग्र होकर करें, क्योंकि हमारी एक आत्मिक अंतर्मन से जो की गई पूजा है वो कभी भी आप कहीं पे भी कर सकते हैं। हो सकता है आपके पास आप पूरे तरह से जो कहते हैं हम बहुत सारे तरीके होते हैं पूजा के, अर्चना के, वो ना भी कर पाएँ, लेकिन अच्छे कर्म करिए और अपने घर में जितनी भी आपकी माताएं हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, उनको बहुत सम्मानजनक रूप से उन उनको उनका उन्हें खुश रखिए, उन उनके साथ हंसें मुस्कुराएं।
जी। जी। जी।
तो इस ढंग से आप जो है भरपूर आनंद उठाएं नवरात्रों का और जीवन के अपने हर क्षण।
जी बिल्कुल। तो दर्शकों सुना आपने अपनी अपनी राशियों के बारे में कि आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है। तो आज पांचवा दिन है, माता रानी की पूजा अर्चना चारों तरफ की जा रही है, मंदिर रौनक नजर आ रहे हैं, घरों पे भी माता रानी की स्थापना कराई गई है। तो आपको भी नवरात्रि की ढेरों शुभकामनाएं। आप भी आज skand mata की पूजा अर्चना करें और अपने जीवन में जो भी आप चाहते हैं वो आप करें, क्योंकि ये जो छोटे छोटे उपाय आपको इस कार्यक्रम में बताए गए हैं उनके करने से आप अपने जीवन की सभी इच्छाओं को पूर्ण कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के हमारे इस बेहद ही खास कार्यक्रम में इतना ही। बने रहे हमारे साथ। jai mata di.